श्री गणेशाय नमः, परम गुरुदेवेभ्यो नमः माता पिता चरण कमलेभ्यो नमः। प्रिय बंधुओं, रुद्राक्ष भगवान शिव जी को अति प्रिय है। रुद्राक्ष एक मुखी से लेकर चौदह मुखी तक होते हैं। आज हम इन रुद्राक्षों का महत्व आप लोगों को बता रहे हैं। सबसे पहले तो यह समझने की आवश्यकता है कि रुद्राक्ष का मुंह कैसा होता है, किसको रुद्राक्ष का मुंह कहा जाता है। तो हम आपको बता दें कि यदि आप प्रत्येक रुद्राक्ष को, जो अच्छा और बड़ा रुद्राक्ष होता है, उसे यदि आप गौर से देखेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि प्रत्येक रुद्राक्ष में कुछ लाइनें होती हैं। इन्हीं लाइनों को रुद्राक्ष का मुख कहा जाता है। जिस रुद्राक्ष में जितनी लाइनें होती है, वह रुद्राक्ष उतने मुखी रुद्राक्ष कहलाता है। तो रुद्राक्ष में मुख्य रूप से एक से लेकर चौदह तक लाइनें होती हैं। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि रुद्राक्ष एक मुखी से लेकर के चौदह मुखी तक होता है। तो आइए हम प्रत्येक रुद्राक्ष का जो मुख होता है उसके महत्व के बारे में जानते हैं। सर्वप्रथम हम एक मुखी रुद्राक्ष की चर्चा यहाँ करते हैं। यह एक मुखी रुद्राक्ष बहुत कम प्राप्त होता है और यदि आपको कहीं एक मुखी रुद्राक्ष प्राप्त हो जाए तो तुरंत ही उस रुद्राक्ष को संग्रहित कर लेना चाहिए, क्योंकि एक मुखी रुद्राक्ष जो होता है वो साक्षात भगवान शिव का रूप होता है और इसको विधिवत धारण करने से भगवान शिव की असीम कृपा प्राप्त होती है। अष्ट सिद्धि नवनिधि सदैव हमारे ऊपर कृपालु रहती हैं।
अब हम बता रहे हैं दो मुखी रुद्राक्ष के बारे में। यह दो मुखी रुद्राक्ष भगवान शंकर और पार्वती का स्वरूप होता है। जो दो मुखी रुद्राक्ष धारण करता है, उसके ऊपर भगवान शिव और माता पार्वती की कृपा सदैव बनी रहती है। तीन मुखी रुद्राक्ष, यह मनोरथ पूर्ण रुद्राक्ष होता है। इसे यदि आप विधिवत धारण करते हैं तो भगवान शिव की कृपा से आपकी सभी कामनाएँ धीरे धीरे पूर्ण होती रहती हैं। विशेषकर विद्यार्थी लोग जो होते हैं, उन्हें यह तीन मुखी रुद्राक्ष अवश्य धारण करना चाहिए। एक तरह से ये तीन मुखी रुद्राक्ष सरस्वती का भी स्वरूप माना गया है। जो तीन मुखी रुद्राक्ष धारण करता है, उसे विद्या की प्राप्ति होती है। चतुर्मुखी यानी चार मुखी रुद्राक्ष जो होता है, इसके धारण करने से भगवान ब्रह्मा जी की कृपा प्राप्त होती है। यह ब्रह्मा जी का स्वरूप कहा गया है। इसके धारण करने से अर्थ, धर्म, काम और मोक्ष की प्राप्ति प्राणी को प्राप्त होती है। पंचमुखी रुद्राक्ष जो होता है, यह कालाग्नि के नाम से जाना गया है और संपूर्ण कामनाओं को पूर्ण करने वाला होता है। छह मुखी रुद्राक्ष स्वामी कार्तिकेय का प्रतीक है। इसे दाहिने हाथ में बांधने से विजय की प्राप्ति होती है। यदि आपने अभी तक हमारा चैनल लाइक, सब्सक्राइब नहीं किया हो तो तुरंत ही बेल आइकन दबाएँ, चैनल की सदस्यता लें ताकि आपको ऐसे और दूसरे ज्ञानवर्धक वीडियो प्राप्त हो सकें। अब हम आपको सात मुखी रुद्राक्ष के बारे में बता रहे हैं। तो जो सात मुखी रुद्राक्ष होता है, इसके धारण करने से आर्थिक संकट दूर होते हैं, घर में लक्ष्मी जी का वास होता है। इसी प्रकार से आठ मुखी रुद्राक्ष जो होता है, यह साक्षात भैरव का स्वरूप होता है। इसके धारण करने से घर में अभिजात जनित क्रियाएँ प्रवेश नहीं करती, जो बाहरी बाधाएँ होती है, जिन्हें हम प्रेत इत्यादि से संबंधित जो बाधाएँ हम मानते हैं तो आठ मुखी रुद्राक्ष यदि आपने विधिवत धारण किया है तो आपके घर में बाहरी बाधाएँ प्रवेश नहीं करती है और इसके धारण करने से लंबी आयु प्राप्त होती है। नौमुखी रुद्राक्ष ये साक्षात भगवती का स्वरूप है। इसके धारण करने से माता दुर्गा देवी की कृपा प्राप्त होती है। दस मुखी रुद्राक्ष भगवान विष्णु का स्वरूप है। इसके धारण करने से माता लक्ष्मी और भगवान विष्णु की कृपा प्राप्त होती है। ग्यारह मुखी रुद्राक्ष भगवान रुद्र का स्वरूप है। इनके धारण करने से भगवान रुद्र प्रसन्न होते हैं। तो इस प्रकार से जो बारह मुखी रुद्राक्ष होता है, यह द्वादश आदित्य का स्वरूप होता है। द्वादश आदित्य यानी हमारे धर्मशास्त्रों में बारह सूर्यों का वर्णन आता है तो यह बारह मुखी रुद्राक्ष जो होता है, यह बारह सूर्यों का स्वरूप होता है। इसके धारण करने से भगवान सूर्य नारायण की कृपा प्राप्त होती है और सामाजिक प्रतिष्ठा में वृद्धि होती है। विशेषकर जनसेवा करने वाली जो महानुभाव हैं, जो सामाजिक सेवा करने का जिनके मन में भाव रहता है, उन लोगों को चाहिए कि वह बारहमुखी रुद्राक्ष विधिवत धारण करें। तेरह मुखी रुद्राक्ष जो होता है, वह विश्व देवताओं का स्वरूप है। इनके धारण करने से, इसके धारण करने से विश्व देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। चौदह मुखी रुद्राक्ष यह सर्व देवताओं का प्रतीक है और इसके धारण करने से ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर आदि देवताओं की कृपा प्राप्त होती है। तो बंधुओं, जो प्राणी रुद्राक्ष धारण करता है, उसके ऊपर भगवान ब्रह्मा, विष्णु, महेश्वर सभी देवता कृपालु होते हैं। अब रुद्राक्ष कैसे धारण करना चाहिए और कब धारण करना चाहिए, यह फिर कभी आने वाले समय में हम उपस्थित होंगे और इनके बारे में विस्तृत चर्चा करेंगे। आज के लिए बस इतना ही। शेष फिर कभी अगले भाग में नए विषय के साथ में हम उपस्थित होंगे। आज्ञा दीजिए। धन्यवाद। जय माता की, जय परशुराम जी की।